महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर बवाल मच गया है। एक तरफ चुनाव आयोग के ऐलान की तैयारी कर चुका है, 48 घंटों में चुनावों का ऐलान होने वाला है, तो दूसरी तरफ महायुति यानी कि एनडीए गठबंधन में बवाल मच गया है। Ajit Pawar की नाराजगी की खबरें सामने आ रही हैं। अजीत कभी भी गठबंधन तोड़ने का ऐलान कर सकते हैं। दावा किया जा रहा है कि Ajit Pawar दूसरे छोटे दलों के संपर्क में हैं और एक तीसरा मोर्चा बना सकते हैं। उनके बयान भी इसी तरफ इशारा कर रहे हैं। तो क्यों Ajit Pawar दिखाई दे रहे हैं नाराज, इसी को लेकर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। Ajit Pawar कैबिनेट की बैठक में शामिल तो हुए, लेकिन मात्र 10 मिनट में ही बाहर निकल गए। बाद में जब देवेंद्र फडणवीस एक कार्यक्रम में नवी मुंबई पहुंचे तो Ajit Pawar को लेकर उनसे सवाल हो गया कि आखिर Ajit Pawar 10 मिनट बाद ही मीटिंग से क्यों चले गए। तो इस पर फडणवीस ने कहा कि मुझे दूसरे कार्यक्रम में जाना है और मैंने सीएम शिंदे को बता दिया है, नहीं तो आप लोग कहेंगे कि फडणवीस नाराज होकर चले गए हैं। यानी फडणवीस ने सिर्फ ये दिखाने की कोशिश की कि इस तरह की सिर्फ अटकलें चल रही हैं, नाराजगी नहीं है, कोई बात नहीं है, वो ऐसे ही चले गए हैं किसी और कार्यक्रम की वजह से। लेकिन जो अंदर खाने से खबरें आ रही हैं या पिछले कुछ दिनों से एनडीए में जो चल रहा है, Ajit Pawar के जिस तरह से बयान आ रहे हैं, जिस तरह से तंज कस रहे हैं, या Ajit Pawar के जो एक्शंस हैं, वो तो कुछ और ही इशारा कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कि बीजेपी और Ajit Pawar के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और यहां तक कि यह भी दावा किया जा रहा है कि अजीत और एकनाथ शिंदे के बीच भी ठीक कुछ नहीं चल रहा है। इसलिए कहा जा सकता है कि तीनों ही दलों के बीच स्थितियां ठीक नहीं है और क्योंकि महाराष्ट्र चुनाव अब सिर पर है और इससे पहले Ajit Pawar जो खुलकर अपनी नाराजगी अब जाहिर करने लगे हैं या बगावती तेवर अपना रहे हैं, उससे ये साफ-साफ संकेत मिल रहे हैं कि या तो Ajit Pawar एक बार फिर घर वापसी करने के मूड में है, अपने चाचा शरद पवार से हाथ मिलाने के मूड में है, या फिर कोई दूसरी ही कहानी बुन रहे हैं, यानी कोई तीसरा ही मोर्चा अब Ajit Pawar खड़ी करने की विचार कर रहे हैं। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि Ajit Pawar खुद सीएम बनने के सपने देखते रहते हैं। Ajit Pawar ने एनसीपी छोड़ा तब भी ये बात निकल कर आई थी कि कहीं ना कहीं सीएम पद के लालच में ही उन्होंने ऐसा किया है, अपने परिवार की ही पार्टी को तोड़ दिया है। इसके बाद जब वो एनडीए में शामिल हुए तो समय-समय पर वो अपने सीएम बनने की इच्छा को जाहिर करते रहे, बार-बार खुलकर बोलते रहे। लेकिन अब अजीत समझ चुके हैं कि अगर शरद पवार के साथ हाथ मिलाएंगे तो उन्हें सीएम पद नहीं मिलेगा और अगर एनडीए में रहेंगे तो भी उन्हें सीएम पद नहीं मिलेगा। और इसीलिए अब राजनीति के जानकार तीसरा मोर्चा बनाने की जो है दावे कर रहे हैं कि Ajit Pawar ये समझ चुके हैं ना इधर से फायदा होना है ना उधर से फायदा होना है, तो इसलिए अब तीसरा मोर्चा ही खड़ा कर लेता हूं। तो महाराष्ट्र में अजीत की नाराजगी की जो बड़ी वजह निकल कर आ रही है वो सीट बंटवारे को ही माना जा रहा है।
दरअसल Ajit Pawar 80 सीटों पर दावा कर रहे हैं, उनके पास करीब 45 विधायकों का समर्थन बताया जा रहा है। तो अजीत का दावा है कि शिंदे के बराबर विधायक उनके साथ हैं। आपको याद होगा जब Ajit Pawar NDA में शामिल हो रहे थे उस दौरान ये भी दावा किया जा रहा था कि कहीं ना कहीं बीजेपी ने जानकर ये तिकड़म भिड़ाई है, जानकर अजीत को अपने साथ लाए हैं ताकि शिंदे किसी ना किसी तरह दबाव में आ जाएं या फिर अगर कल को शिंदे के विधायक अयोग्य घोषित हो जाते हैं तो कहीं सरकार ना गिर जाए, Ajit Pawar के सहारे से वो सत्ता में बनी रहे। इस तरह के दावे उस समय किए गए थे और अब और अब Ajit Pawar ने ये बात दोहरा भी दी है कि उनके पास शिंदे के बराबर ही विधायक है, इसलिए जितनी सीटें शिवसेना शिंदे गुट को मिले उतनी ही उन्हें भी मिलनी चाहिए। यानी यह साफ जाहिर हो रहा है कि कहीं ना कहीं जो है Ajit Pawar की जो नाराजगी है वो बीजेपी से तो है ही, शिंदे से भी है। उनका मानना यह है कि जो तवज्जो शिंदे गुट को मिल रहा है वही तवज्जो Ajit Pawar गुट को भी मिलना चाहिए, यानी बीजेपी बराबरी नहीं कर रही है। तो बीजेपी शिंदे की शिवसेना को पिचासी सीटें देने को तैयार है, ऐसा दावा किया जा रहा है, लेकिन अजीत गुट को मात्र 35 से ज्यादा सीट नहीं दे रही है। और इसी को लेकर Ajit Pawar लगातार नाराज दिखाई दे रहे हैं और ये नाराजगी अब बढ़ती जा रही है। इसलिए जब कैबिनेट की बैठक हुई तो उसमें Ajit Pawar पहुंचे तो जरूर, वहां बैठे तो जरूर, लेकिन मात्र 10 मिनट के अंदर वो उस बैठक से वॉकआउट कर गए और यही वॉकआउट अब चर्चा का विषय बन गया है। फडणवीस से भी सवाल किए जा रहे हैं, हर तरफ इस पर सवाल उठ रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो Ajit Pawar ने बैठक से वॉकआउट कर लिया। तो बीजेपी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि महाराष्ट्र की 241 सीटों पर फैसला हो गया है, सिर्फ 47 सीटों पर और फैसला होना बाकी है और जो 47 सीट बची हैं उनमें से ज्यादातर सीट Ajit Pawar के दावेदारी वाली ही है। Ajit Pawar और शिंदे गुट के बीच अधिकांश सीटों को लेकर टकराव दिखाई दे रहा है और ये पहली बार नहीं है। लोकसभा चुनाव के दौरान भी महाराष्ट्र में लंबे समय तक सीट बंटवारे पर पेच फंसा रहा था, क्योंकि उस समय भी, भी कई ऐसी सीट्स थी जहां पर अजीत भी अपना दावा ठोक रहे थे, शिंदे भी अपना दावा ठोक रहे थे और कुछ सीट्स तो ऐसी थी जहां पर बीजेपी भी अपना दावा ठोक रही थी। अब जाहिर सी बात है कि शिंदे गुट और एनसीपी जो है, शिवसेना और एनसीपी जो है वो बिल्कुल एक दूसरे के धुर विरोधी रहे हैं, लेकिन क्योंकि वहां से एनसीपी में टूट हुई, यहां से शिवसेना में टूट हुई और इसी वजह से इन दोनों दलों को एक साथ आना पड़ा है। तो जाहिर है कि इन दोनों के पास ही ऐसे ऐसे उम्मीदवार हैं जो कहीं ना कहीं एक ही सीट के उम्मीदवार रहे होंगे और यही अब बीजेपी के लिए मुसीबत बनता जा रहा है। बीजेपी के लिए एक दूसरे के धुर विरोधी को एक साथ रखना मुसीबत बनता रहा और इस बात की झलक बार-बार दिखाई दी जब से 2022 में सरकार बनी है और उसके कुछ महीनों बाद जब Ajit Pawar भी NDA में आए तब से इसी परेशानी से बीजेपी जूझ रही है और अब महाराष्ट्र चुनाव से ऐन पहले ये मुसीबत एक बार फिर उसके सामने आकर खड़ी हो गई है। तो एक दर्जन सीटों पर बीजेपी के साथ भी टकराव बताया जा रहा है, जैसे कि मैंने आपको कहा।
शिंदे और बीजेपी के बीच कुछ सीटों पर अदला बदली हुई है, बाकी इन दोनों दलों में किसी तरह का टकराव नहीं दिखाई दे रहा है। दावा किया जा रहा है कि आरएसएस के दबाव में बीजेपी अजीत गुट को किनारे लगाने की कोशिश कर रही है और इसी को समझते हुए और इसीलिए अजीत गुट को वो 35 सीट दी जा रही है, जिससे Ajit Pawar अब खुद ही गठबंधन से बाहर चले जाएं। यानी कि एक तरह से यह भी दावा किया जा रहा है कि आरएसएस खुद चाहता है कि अजीत का NDA में आना बीजेपी को नुकसान पहुंचा रहा है। और आपको याद भी होगा, फडणवीस ने खुद इस तरह का बयान दिया था कि, कि अजीत के जो वोट थे वो NDA को नहीं मिल पाए, जबकि शिंदे के जो वोट्स थे या शिवसेना के जो वोट्स थे वो NDA को मिल गए। इस वजह से पहले से भी माना जा रहा है कि Ajit Pawar का NDA में शामिल होना NDA को नुकसान पहुंचा रहा है और यही वजह रही है कि संघ भी अब यही दावा कर रहा है कि जितना जल्दी हो सके अजीत से दूरी बना लीजिए। और आज जैसा कि जानते हैं कि इस समय पूरी कमान संघ के हाथ में है। हरियाणा में जिस तरह से बीजेपी को चुनाव जिताया है वो संघ ने ही जिताया है, ऐसा राजनीति के जानकार दावा कर रहे हैं। संघ ने जमीन पर बहुत मेहनत की और उसी का फल बीजेपी को मिला, इसीलिए अब bjp maharashtra में भी संघ के इशारे पर चल रही है और महाराष्ट्र में संघ का अच्छा खासा दबदबा है। आप जैसा कि जानते हैं नागपुर में मुख्यालय है संघ का, इसीलिए वहां पर संघ ही फैसले लेगा ऐसा मानकर चला जा रहा है और संघ नहीं चाहता कि अजीत इस गठबंधन में रहे, इसीलिए अजीत को नकारा जा रहा है, अजीत की बात नहीं सुनी जा रही है और ये बात खुद अजीत समझ चुके हैं, इसीलिए अजीत के बयान भी बदले हुए नजर आ रहे हैं, उनके तेवर बदले हुए नजर आ रहे हैं। कभी वो राहुल गांधी को गाली देने वालों, कभी वो खुले मंच से राहुल गांधी को धमकी देने वालों को फटकार लगाते हैं, कभी वो दुख जताते हैं कि उन्होंने अपनी पार्टी क्यों तोड़ी, कभी वो इस बात पर दुख जताते हैं कि उन्होंने अपनी बीवी को अपनी बहन वाली सीट से ही क्यों उतारा, और कभी वो इस बात पर दुख जताते हैं कि राजनीति को परिवार में नहीं लाना चाहिए था। तो इस तरह के तमाम बयान Ajit Pawar की तरफ से लगातार आ रहे हैं और उनके ये बयान इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं NDA से दूरी बना रहे हैं। वो समझ चुके हैं कि NDA के साथ अगर रहेंगे तो उनको फायदा नहीं मिलेगा और वो ये भी समझ चुके हैं कि शरद पवार के पास वापस जाएंगे तो उससे भी फायदा नहीं मिलेगा और इसीलिए ये दावे किए जा रहे हैं कि शायद अब वो तीसरा मोर्चा बना सकते हैं। तो इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए DB Live. नमस्कार।